PUNCHNAMA में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सुमित और भारतीय बाजारों में आज का दिन वोलेटाइल सेशन कह सकते हैं आप, क्योंकि आज उतार चढ़ाव काफ़ी ज़्यादा रहा। एक समय पर 16,950 के इर्द गिर्द मार्केट पहुंचा, निचले स्तरों से बढ़िया रिकवरी आई, 17,000 के ऊपर 17,100 के इर्द गिर्द बाजार पहुंचा, वापस फिर ऊपरी स्तरों से बिकवाली आई और 17,000 के आसपास जाके बंद होता हुआ दिखाई पड़ा। पूरे दिन आज मिड कैप स्मॉल कैप में उतना सीवियर डैमेज नहीं था जितना सीवियर कल हमने देखा था डैमेज होते हुए, तो वहाँ के कंपैरिजन में तो आज बेटर साइड पे मार्केट रहा। और इंट्राडे में जो लोस थे 16,950 के आसपास, जिसको नियर टर्म में मार्केट मान भी रहा था कि शायद एक बेस बनता हुआ दिखाई पड़े, वो एटलीस्ट आज पूरा हुआ। जो जानकार हमारे साथ आज दोपहर में जुड़े थे उनसे बातचीत जब हुई थी तो उन्होंने 16,880 नियर टर्म बेस की बात की है, जो कि उनको लगता है कि शायद इमीडिएटली मार्केट छुएगा। लेकिन साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि दिवाली तक 18,500 तक के लेवल्स भी शायद निफ्टी में आते हुए दिखाई पड़े। तो दोनों तरह की बातें हैं, तो शायद नियर टर्म मंदी रहे मार्केट में, लेकिन ऑब्वियसली जब लॉन्गर होराइजन ऑफ टाइम में आपको अच्छे रिटर्न्स आते हुए दिखाई पड़ सकते हैं। मार्केट में आज भी प्रेशर थोड़ा बहुत रहा मेटल के अंदर, लेकिन लास्ट आवर में थोड़ी रिकवरी थी। बैंक्स वोलेटाइल रहे, आज बाइंग थी एफएमसीजी में, आईटी में, ऑयल एंड गैस आज जोरदार तेज़ी में कामकाज कर रहा था। इसके अलावा आज सेलेक्टिव स्पेसेस में बाइंग थी, जैसे गैस स्पेस के अंदर महानगर गैस, गुजरात गैस वगैरह तेज़ थे। इसके अलावा आज बाकी जो स्टॉक स्पेसिफिक स्टोरीज अलग अलग चल रही थी, मुथूट फाइनेंस में तेज़ी थी, एनबीएफसी स्पेस में तेज़ी थी, सेलेक्टिव एनबीएफसी में प्रेशर भी था। तो ऐसे करके आज मार्केट के अंदर मूव बनता हुआ दिखाई पड़ रहा था। तो बहुत सारे स्टॉक्स जहाँ पे न्यूज़ फ्लोज थे, बहुत सारे स्टॉक्स जहाँ वैल्यू बाइंग थी, वहाँ खरीदारी आ रही है। बहुत सारे स्टॉक्स जो कि ऑलरेडी हीटेड अप थे, वहाँ बिकवाली देखने को मिल रही है। मिसाल तौर पर बैंक्स, पीएसयू बैंक्स में थोड़ी बहुत बाइंग थी, प्राइवेट बैंक्स में आज बिकवाली थी, मेटल्स में प्रेशर था। तो इन सब ट्रेड्स के बीच में आज मार्केट घूमता हुआ दिखाई पड़ा, लेकिन उतना सीवियर डैमेज आज पूरे दिन में मार्केट्स में नहीं देखने को मिला, स्क्रीन पर एटलीस्ट जो आपने कल के सत्र में देखा था। तो उसके सामने एटलीस्ट बाजार की सिचुएशन थोड़ी बेटर थी। लॉन्ग बिल्डअप था एसबीआई से शेयरों में, जहां पर आज ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट्स भी थी पॉजिटिव, जिसका इंपैक्ट भी यहाँ पर आता हुआ दिखाई पड़ा था। एक अच्छी खरीदारी वहाँ पर बन रही थी और इंश्योरेंस स्पेस में भी सेलेक्टिव स्टॉक्स थे जो कि तेज़ी के साथ कामकाज करते हुए दिखाई पड़ रहे थे। चलिए अब सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं और बातचीत करते हैं कुछ सवालों को लेकर भी। सबसे पहला सवाल जो मेरे पास आया है वो है, sir one percent L I C AGM has demanded that entire board should resign as IPO was flop. इससे सर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, माइनॉरिटी शेयर होल्डर की अगर ये कॉल होगी तो ही हो सकता है। और वैसे भी एल आई सी के अंदर बहुत सारे बड़े बड़े फंड्स हैं, गवर्नमेंट गवर्नमेंट की होल्डिंग है, तो इतनी आसानी से चीज़ नहीं होगी। लेकिन हाँ ठीक है, आईपीओ फ्लॉप, क्योंकि ये सरकारी कंपनी का आईपीओ तो बहुत हद तक एस्टिमेटेड ही था कि इस तरह की सिचुएशन बनती है, तो अभी कुछ भी कहना मुश्किल है। छः महीने हुए हैं, क्या पता कल को आईपीओ निकल जाए और पंद्रह सौ हो जाए एलआईसी का दाम, तो फिर ये फ्लॉप नहीं होगा। सो एक दो दिन में डिसाइड नहीं कर सकते ना फ्लॉप है कि नहीं। बाकी सेंटिमेंट ड्रिवन है, इतनी कोई बड़ी कोई चीज़ नहीं है इसमें।
आ, मनोज जी का सवाल है, as you always say that avoid PSU stock for long term for n number of reason, but I feel H L B D L is good bet in defence P S U. Sir अगर आपको सही लग रहा है तो सही होगा, फिर मैं ही क्या इसमें बोल सकता हूँ। नंबर्स कभी रिफ्लेक्ट नहीं करते, वो बात अलग है। देखिए आज क्योंकि H L B D L में कोई स्प्लिट बोनस अब तक नहीं हुआ है, कोई ओ एफ एस भी इतना बड़ा नहीं आया है, कोई स्टेक सेल भी नहीं हुआ है, तो ये आ, उस कैटेगरी के स्टॉक है जहाँ पर अभी बहुत कुछ होना बाकी है। इसी तरह से I R C T C भी कुछ दिन पहले था, इसी तरह से आ, बाकी अगर आप पी एस यू में एन बी सी सी भी एक टाइम पे होता था जिनमें कोई स्टॉक स्प्लिट बोनस नहीं आया था, तब तक वो भी बहुत अच्छे थे। विद टाइम ये इक्विटी डाइल्यूशन होता है, एक दिन में नहीं होगा सर ये। I O C, B P C L, H P C L, O N G C, GAIL, भेल, सेल, एन टी पी सी, ये सब विद टाइम अपनी इक्विटी को इतना बड़ा करके गए हैं, एक दिन में कोई इक्विटी बड़ी नहीं हुई इनकी। तो विद टाइम एच एल की भी होगी, बी डी एल की भी होगी, बी ई एम एल की हुई है, आगे बी ई एल की भी हो जाएगी। तो ऐसे ही कर करके कारोबार डीमर्ज होते रहते हैं, नए यूनिट्स आते रहते हैं, इक्विटी डाइल्यूशन होता रहता है, बिजनेस डाइल्यूट होता जाएगा। तो तब अगर आपके पास रहा तो सिचुएशन कुछ और होगी, तब आपको ये दाम नहीं दिखेंगे ना, तब स्प्लिट बोनस के बाद के दाम होंगे। सो समय रहते संभलना ज़्यादा बेटर है इंस्टेड ऑफ समय रहने के बाद संभलने के। तो आपको अगर लगता है कि इसकी स्टोरी बहुत स्ट्रांग है, इंटैक्ट है, तो आप ये ज़रूर कर सकते हैं कि आप प्रॉफिट आधा ले लीजिए, वो आधी इंटैक्ट स्टोरी को आप प्ले करिएगा आगे चल के। अगर आपको लगता है कि नहीं बहुत इंटैक्ट है, गलत होगा, ठीक है, आप पूरा रख लीजिए, कोई इशू इशू नहीं है। लेकिन जो अब तक के हिस्टोरिकल आंकड़े हैं, मैंने उनके आधार पर ये आपको टिप्पणी दी थी। अब आगे क्या होता है वो तो ऊपर वाले जाने, लेकिन बेटर यही है कि ऐसी जगह पे क्यों फंसना जहाँ ज़रा सा भी डाउट हो। When in doubt stay out, सीधा सीधा रूल है। तो उनमें चले जाइए जहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, जहाँ पे होल्डिंग में कोई डाइल्यूशन आना ही नहीं है, या आएगा तो उनकी प्राइवेट इक्विटी ज़्यादा बेटर बेटर होगी। आपको डिफेंस पे प्ले करना है तो प्राइवेट प्लेयर्स में चले जाइए, ज़्यादा बेटर है। क्यों आप डिफेंस की पी एस यू स्टोरी में लगे हुए हैं जहाँ आपकी ऑलरेडी ऑल टाइम हाई पे स्टॉक खड़ा है। ये बात बिल्कुल सही है कि जब बहुत कन्विक्शन स्ट्रांग होता है तभी स्टॉक में डिस्ट्रीब्यूशन होता है। आज कंट्रीब्यू वो इनका जो पूरी कन्विक्शन था वो बहुत स्ट्रांग था, इसलिए डिस्ट्रीब्यूशन हुआ। आपने देख ही लिया ऑल टाइम हाई पे एच में क्या हुआ, एच में क्या हुआ। लेकिन जब कभी कन्विक्शन वीकेस्ट होता है तब उनमें एक्यूमुलेशन होता है। तो ये कन्विक्शन का ही खेल है, आप किस तरफ पढ़ना चाह रहे हो आपके ऊपर है। आ, रेट हाइक को लेकर दास साहब बाजार में अटकलें कि 50 बेसिस पॉइंट की हो सकती है। अभी कोई न्यूज़ तो नहीं आई है ऑब्वियसली, आरबीआई की पॉलिसी है अभी मंथ एंड पर, लेकिन बेटर यही है कि जो अनुमान लगाया जा रहा है वो 50 बेसिस पॉइंट के आसपास है। अगर इससे बड़ा हो जाता है तो बाजार बहुत बुरी तरह लेगा उसको, इंटरेस्ट सेंसिटिव अवॉइड करिए उसमें। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ या 50 ही हुआ तो बाजार शायद पॉजिटिवली ले लेगा, उस समय इंटरेस्ट सेंसिटिव ही चलेंगे। तो आप इस हिसाब से कॉल लिया करिए, ट्रेडर्स के लिए ज़्यादा फैंसी है, इन्वेस्टर्स के लिए नहीं।
बजाज फाइनेंस फिनसर्व दोनों को लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में रखना चाहिए और Bajaj finance is enough. Sir over हो जाएगा अनिल सर अगर आप दोनों में मतलब बहुत बड़े बड़ी पोजीशन तो मत ही लीजिएगा। बजाज फाइनेंस का पिछले 10 साल का एवरेज रिटर्न 58 परसेंट है। अभी थोड़ी पहले वो शीट देख कर आया मैं, जो मैंने ही बना के ट्वीट किया। फिफ्टी एट परसेंट इन्होंने इसलिए दिया है पिछले 10 साल में 12 साल में, क्योंकि पहले चार साल में इनका टर्न अराउंड स्टोरी था, इसलिए सौ सौ परसेंट रिटर्न उसमें आया था। तो वो स्टोरी को अब बजाज फाइनेंस इंटैक्ट नहीं रख पाएगा ऑब्वियसली सौ सौ परसेंट रिटर्न हर साल देना इज़ नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल. तो अब वो रिटर्न घट के आ गया है डबल डिजिट या सिंगल डिजिट में, तो एवरेज नीचे आया है। तो वो जो पिछला गेन था उतना नहीं रहेगा, लेकिन क्योंकि इक्विटी साइज छोटा है तो इतनी बुरी हालत भी नहीं होगी। हाँ, बजाज फिनसर्व का इक्विटी साइज बड़ा हुआ है और वो बहुत बड़ा हो गया, डेढ़ सौ करोड़ की इक्विटी हो गई है, जो यूजुअल केसेस में काफ़ी बड़ी इक्विटी मान सकते हैं आप। तो थोड़ा बहुत इंपैक्ट उसका रहेगा और नीचे के दाम भी दिखाएगा, लेकिन बजाज फाइनेंस इज़ ज़्यादा बेटर सो फार। अब फिनसर्व का कल को दाम नीचे मिल जाए बढ़िया तो बात अलग है, लेकिन कंपनी की क्वालिटी में इशू नहीं है, प्राइस वाइज फाइनेंस ज़्यादा बेटर है फिनसर्व के। फिनसर्व में ऑलरेडी कॉर्पोरेट एक्शन चल रहा है तो उसकी वजह से वो एडजस्टमेंट्स का इंपैक्ट देखने को आपको मिलेगा। कैनफिन होम में क्या करें, अचानक से इतना गिर गया, बहुत लॉस हो रहा है। मिश्रा साहब, इसमें कुछ न्यूज़ फ्लोस आए थे कंपनी की मैनेजमेंट को लेके, जब सीईओ सर ने रिजाइन भी किया है कंपनी के, और बिहाइंड द डोर्स न्यूज़ भी ठीक नहीं है, तो कोई भी तेज़ी मिल जाए तो आप निकल जाए, ज़्यादा बेटर है, क्योंकि फाइनेंशियल्स में कभी भी ये समझना बड़ा मुश्किल होता है कि इसके बिहाइंड द डोर्स में क्या चल रहा है, कोई भी बैंक के साथ नहीं समझ में आता, बारिंग फ्यू लार्ज कैप। इसलिए हमेशा मैंने पांच ही बड़े नाम बैंकों का नाम लिया, चाहे वो H D F C, I C I C I, S B I, IndusInd, Axis या कोटक, इनमें से कोई एक को हटाकर आप कोटक को शामिल कर सकते हैं, क्योंकि कैच ये है कि कभी नहीं समझ में आता एक्चुअल में। R B L, B Bandhan, A U, I D F C सब अच्छे हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन तब तक जब तक इनके फाइनेंशियल्स क्लियर नहीं होते तो, और वो कभी हो ही नहीं पाते हैं, हमेशा ही कभी ना कभी। अभी जम्मू कश्मीर में किसी ने सवाल पूछा था, उस पर भी यही जवाब है कि जब तक एक रीजन का बैंक या किसी एक सरकार की साइड डोमिनेंट बैंक या ऐसा कोई बैंक जिसकी फाइनेंशियल्स क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, एनपीएस कभी बढ़ रहे हैं कभी घट रहे हैं, किसी एक सेक्टर में ओवर एक्सपोज्ड है, इस तरह के बैंक्स के साथ हमेशा दिक्कत रहेगी। एचडीएफसी बैंक के साथ क्या इतनी बड़ी लोन बुक है, एसबीआई की इतनी बड़ी लोन बुक है, अगर एक बैंक एक सेक्टर में आ भी गया तो बहुत छोटा एक्सपोजर होगा, इसलिए वो फिर भी टॉलरेबल है, लेकिन ये तो बहुत ही ज़्यादा बाइस्ड होते हैं, तो इसीलिए बैंक्स फाइनेंशियल्स में हमेशा डर रहता है। क्वालिटी में रहिए, ज़्यादा बेटर है। रिस्क लेने के लिए आप अगर आप जाना भी चाह रहे हैं तो मीडियम टर्म के लिए रहिए, कुछ टाइम रहिए, मोमेंटम मिले दो सौ तीन सौ रुपये मिले, निकल जाए, ज़्यादा बेटर है, लेकिन ऐसे लॉन्ग टर्म के लिए इनको मत शामिल करिए, ज़्यादा बेटर है। पूना वाला फिनकॉर्प होल्ड और सेल, नीलेश सर होल्ड करिए, इसमें कुछ न्यूज़ फ्लो पेंडिंग है जो इसी हफ्ते आ सकते हैं। आज क्या दिन है, आज ट्यूसडे हुआ है ना, अगले चार दिन में कुछ अब डेवलपमेंट आने वाला है, तो आप उस पर नज़र रखिए और बने रहिए, ज़्यादा बेटर है। इसमें कुछ अच्छे न्यूज़ फ्लोज की बातचीत है MARKET के अंदर, शायद मूव आए इसमें, बने रहिए।
Okay, Tata communication, Jubilant food, Vinod sir दोनों होल्ड करिए, दोनों में कोई प्रॉब्लम नहीं है। टाटा कम्युनिकेशन तो इनफैक्ट आप नीचे ऐड भी कर सकते हैं। जुबिलेंट फूड आपका दाम का मुझे नहीं पता, लेकिन अगर कहीं आपको फेयर इनफ दाम पर मिल जाए, जैसे साढ़े छः सौ अभी चल रहा है मान लीजिए, तो आप कहीं चार सौ पचास, चार सौ अस्सी ये रेंज पे कहीं मिल जाए आपको किसी बुरे दिन में, तो आप इसको आराम से ऐड भी कर सकते हैं। जुबिलेंट फूड की एडजस्टमेंट के बाद एक bonus one is to one दो हज़ार अट्ठारह में और एक स्प्लिट जो हाल में हुआ है, इन दोनों के बाद में मिला के इक्विटी शायद पचहत्तर करोड़ के आसपास की है। तो अभी भी इसकी इक्विटी साइज इतनी बड़ी हुई नहीं है जितनी बाकी कंपनीज़ की हैं। भारतीय ग्रुप की कंपनी है, कंपनी क्वालिटी प्रॉब्लम नहीं है, एक बड़ा टाई अप है ये बांग्लादेश, इंडिया, नेपाल के लिए, जिसमें मास्टर फ्रेंचाइजी ओन करते हैं डोमिनोज़ की, और साथ साथ डंकिन की, और साथ साथ बाकी मल्टीपल ब्रांड्स का इन्होंने रिनोवेशन भी किया है विद टाइम। और ये ट्रेजेक्ट्री रहेगी अभी, मतलब इंडिया की कंजम्पशन ड्रिवन स्टोरी आपको पता ही है, क्यू एस आर का डोमिनेंट प्लेयर है ये, तो आप बने रहेंगे इसमें। बट हैविंग सेड दैट आपको ज़रा नीचे कहीं मिले ज़्यादा बेटर है, और डिविडेंड प्ले के लिए या अदरवाइज बहुत लंबी अवधि के लिए आप होल्ड कर रहे हैं तो फिर टाटा कम्युनिकेशन ज़्यादा बेटर है इन दोनों में। जुबिलेंट भी ख़राब नहीं है, दोनों क्वालिटी हैं, दोनों को आप होल्ड कर सकते हैं, दोनों को समय दे सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बड़ा बेट आप एक बार को टाटा कॉम पे कर सकते हैं, क्योंकि टाटा कॉम में जो मैं मिड कैप की एक लिस्ट बना रहा था, ऑन एन एवरेज बाईस परसेंट का साल का रिटर्न आ ही जाता है। तो ठीक ठाक कंपनी है, अच्छे ग्रुप की कंपनी है और बड़ा बिजनेस है इनका। इनफैक्ट एक रीसेंट जब ये डू you know बनाता हूँ तो एक टाटा कम्युनिकेशन फैक्ट मैंने ये भी पढ़ा कि एक आइलैंड को भी ये इंटरनेट प्रोवाइड कराते हैं। तो इस तरह की चीज़ें टाटा कम्युनिकेशन के साथ बहुत हैं। तो बेटर ये है कि आप बने रहें दोनों में, और ज़्यादा बड़ा लंबे अवधि, अगर आप बहुत लंबी अवधि जा रहे हैं तो टाटा कॉम ज़्यादा बेटर है। <clears throat> What T C S at इकतीस सौ अट्ठाईस, what to do, hold और सेल? मुखर्जी साहब होल्ड एंड ऐड ज़्यादा बेटर है। मतलब T C S, Infosys, H C L, Tech Mahindra, Mindtree, Coforge, L N T Tech, L N T Infotech, ये छः आठ नाम जो मैंने लिए हैं, इनमें अगर आपकी पोजीशनें हैं तो आप आराम से बने रहिए, कुछ मत करिए। अगर आपको लग रहा है कि नहीं बहुत नीचे आ गया, लॉस हो रहा है, आपका अपना पैसा है, कोई दिक्कत नहीं, बने रहिए। अगर आपको लग रहा है कि नहीं मैं नियर टर्म में कमाना चाहता हूँ तो मैं उसके लिए टिप्पणी नहीं कर पाऊँगा। लेकिन टी सी एस जैसे स्टॉक तो आप लेकर नेक्स्ट जनरेशन को पास कर सकते हैं, इतना क्रेडिबल है। टाटा ग्रुप सबको पता है कि एटलीस्ट ग्रुप वाइज अगर आप किसी ग्रुप पर रिलाय करेंगे तो टाटा ग्रुप है सबसे ज़्यादा ट्रस्टेड ब्रांड माना जाता है इंडिया का। दूसरा टाटा ग्रुप का सबसे बड़ा ब्रांड है, सबसे बड़ी कंपनी है ये टी सी एस। उनका लार्जेस्ट रेवेन्यू जनरेटर है, लार्जेस्ट इबीटा जनरेटर है, लार्जेस्ट प्रॉफिट जनरेटर है, लार्जेस्ट मार्केट कैप जनरेटर है ग्रुप का। प्रॉफिट जनरेटर नहीं भी होगा, चलिए टाटा कम टाटा स्टील को डाल लीजिए उसमें, क्योंकि टाटा स्टील ने पिछले साल सबसे ज़्यादा प्रॉफिट ला के दिया, लेकिन पिछले दस साल में सबसे ज़्यादा प्रॉफिट अगर ला के दिया तो टी सी एस नहीं ला के दिया। कैश सबसे ज़्यादा इसके पास है, देश की सबसे बड़ी आईटी कंपनी है, देश की दूसरी सबसे बड़ी मार्केट कैप की कंपनी है। पैंतालीस सौ रुपये का बायबैक, तीन हज़ार रुपये पे शेयर, पंद्रह सौ रुपये का वैसे डिस्काउंट, चार हज़ार रुपये का हाई, तीन हज़ार रुपये का शेयर, तीस परसेंट का वैसे डिस्काउंट।
तो आपको और क्या ही चाहिए, आराम से ऐड करिए, एक्यूमुलेट करिए और बैठ जाइए शांति से, कुछ मत करिए, अगली जनरेशन के हिसाब से सोचिए, अपने आप आपको इसी जनरेशन में पैसा बन जाएगा। ओके, टाटा स्टील में एंट्री अवॉइड संदीप सर, क्योंकि ये मोमेंटम ही है, अभी नीचे मिल जाए ज़्यादा बेटर है, आ, क्योंकि मेटल का मूव है तो सिंगल प्रोडक्ट और दो कंपनी में इशू नहीं है, पुरानी कंपनी पुराना ग्रुप सब कुछ ठीक है, लेकिन साइक्लिकल बिजनेस है तो नीचे कहीं मिले ज़्यादा बेटर एडिशन के लिए। या ऐड करना चाहते हैं तो आप ये कर सकते हैं कि पूरे का दस परसेंट यहाँ ऐड कर लीजिए, दस परसेंट थोड़ा और नीचे, दस परसेंट थोड़ा और नीचे करके आप ऐड करिए, वो ज़्यादा आपको कॉस्ट पे इतना बर्डन नहीं देगा एटलीस्ट। एच सी एल होल्ड करिए असगर साहब, और कंसाई को भी आप होल्ड ही करिए, क्योंकि कंसाई के इसमें पेंट स्पेस का टाइम आ रहा है, वो बात अलग है, Kansai is into majorly into industrial paints, तो एशियन पेंट, बर्जर पेंट, माफ़ कीजिएगा, ज़्यादा तेज़ पकड़ सकते हैं बिकॉज ऑफ फेस्टिवल डिमांड। लेकिन कंसाई में भी क्योंकि एशियन और बर्जर चलेगा तो ऑब्वियसली पेंट पूरे चलने लग जाता है सेंटिमेंट में, क्रूड भी नीचे आया है, इनकी इनपुट कॉस्ट भी थोड़ी बेटर हुई है, तो तीनों में बने रहने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। एटलीस्ट आप पेंट कंपनी में सो फार तो बने ही रह सकते हैं, पेंट एंड सीमेंट, क्योंकि सीमेंट में भी अब पिकअप आ रहा है वापस, मानसून के ओवर हैंग खत्म हो रहा है, मानसून वापस रिवाइव कर रहा जा रहा है मतलब, और प्राइसेस राइज करने का समय इनका आ रहा है, फेस्टिवल की डिमांड भी आ रही है, तो पिकअप होता है, तो इसलिए आप आराम से इन दोनों बने रहिए। पेंट और सीमेंट में अभी कोई ऐसा कंसर्न नहीं दिख रहा है। Okay, Devyani and Agri Green Tech, दो सर लॉन्ग टर्म के लिए मित्तल साहब को यही मिले, देवयानी और एग्री ग्रीन टेक। एग्री में तो ज़्यादा ही न्यूज़ फ्लो आ रहे हैं, तो ज़रा उसको तो देख के संभल के ही ट्रेड करिएगा उसमें तो, अगर आप हैं भी तो। देवयानी एक बार को ठीक कंपनी है, स्टॉक अच्छा है, ज़्यादा बेटर कह सकता हूँ उसको कंपनी की बजाय, लेकिन फिर भी लीडर्स के साथ रहना हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए ज़्यादा बेटर होता है। शॉर्ट टर्म मोमेंटम के लिए, मीडियम टर्म के लिए आप एक बार को ट्रेड कर लीजिए, बात अलग है, लेकिन लॉन्ग टर्म हमेशा लीडर के साथ रहिए, एटलीस्ट रिस्क कम होता है उसमें मिड कैप के कंपैरिजन में। बहुत लोग पूछते हैं कि उसमें मिलेगा क्या, बीस परसेंट अगेन, पंद्रह परसेंट अगेन साल भर में। सर बीस परसेंट अगेन अगर आपको बिना सरदर्द लिए मिल रहा है तो ज़्यादा बेटर नहीं है सरदर्द लेके चालीस परसेंट पचास परसेंट के लालच में। सेकंड, हर साल कंसिस्टेंटली वो बीस परसेंट दे ही रहे हैं, इसीलिए major mutual fund, major funds, major insurance कंपनियां सब अपने अकाउंटों में यही कंपनियां ले लेकर रखती हैं, T C S, H D F C bank, H D F C limited and class. क्यों लेके रखा जाता है? उनमें गेन ज़्यादा नहीं होगा तो पेन भी ज़्यादा नहीं होगा, वो किसी फॉल में नीचे आएंगे, थोड़े बाद वापस ऊपर आ जाएंगे। लेकिन जो ये बड़े बड़े स्विंग वाली कंपनियां चालीस परसेंट पचास परसेंट गेन वाली, ये किसी फाइन डे गेन तो बढ़ा देंगी, लेकिन स्विंग के किसी हिस्से में अगर आप फंस गए तो बहुत पैसा ले भी जाएंगी। तो ऐसा मत करिए, आराम आराम से इन्हीं शेयरों को एक्यूमुलेट करिए, लीडर्स के साथ रहने का ये फ़ायदा होता है एटलीस्ट।
टाटा मोटर दस साल आप कर सकते हैं। हम्म, तो बेटर ये कि आप टाटा मोटर अगर ऐड करना चाहते हैं थोड़ा थोड़ा ऐड कर सकते हैं और एक्यूमुलेशन रहेगा तो ज़्यादा बेटर है। एक बार में आउटराइटली ना जाएँ तो ज़्यादा एडवाइसेबल रहेगा, एटलीस्ट ज़्यादा खोने के लिए वहाँ कुछ नहीं रहेगा, तो थोड़ा थोड़ा एक्यूमुलेट करें वो ज़्यादा बेटर सिचुएशन रहेगी। औरबिंदो फार्मा सर, ये अभी जी मैं आज पढ़ ही रहा था इस कंपनी के बारे में, पाँच सौ उन्नीस रुपये का शेयर देख कर आया था, ढाई साल के लोस पर आ गया ये, तीन सौ नब्बे तीन सौ अस्सी लास्ट लोस थे इसके पुराने वाले, वो लेवल्स के आसपास से ही कहीं घूमा तो घूम जाएगा। लेकिन मतलब आज बहुत सारा फार्मा देखा मैंने, बायोकॉन, ग्लैंड, ये और एक और फार्मा कंपनी थी, सभी साल के लोस काट रहे हैं और नया प्रेशर आ रहा है इनमें। औरबिंदो में इंडिविजुअली काफ़ी समय दिक्कत चल भी रही है, लेकिन डेड कैट बाउंस मिल सकता है, तो जैसी बाउंस मिले कोशिश करके आप निकल जाइएगा, पहली चीज़ तो। बाकी बहुत लॉन्ग टर्म है तो एटलीस्ट कोई खराबी एज सच नहीं है, सिचुएशन बदलेगी, कंपनी खुद जानती है उन्हें कैसे अपने आप को टर्न अराउंड करना है, तो नियर टर्म में थोड़ा हेडविंड रह सकता है, लॉन्गर टर्म में सो फार ऐसा कोई स्ट्रक्चरल इशू तो नहीं आया, प्लांट के इशूज़ आ रहे हैं वो थोड़ा टाइम में रिवाइव हो जाएंगे, सेक्टर की गिरावट का भी टेल विंड है, तो बैड फेज़ में ज़रूर है सेक्टर, लेकिन आ जाएगा गुड फेज़ में, ऐसा कोई इशू इशू नहीं आएगा। मतलब बहुत सारी बुरी कंपनियों से तो मच बेटर है एटलीस्ट अभी भी, तो आप एटलीस्ट टाइम दे सकते हैं इसको और एक्यूमुलेट अभी ना करें, ऐड ना करें फर्दर, लेकिन एटलीस्ट बने रहें वो ज़्यादा बेटर है। ओके, शेयर प्राइस क्यों नहीं बढ़ रहा ओएनजीसी का? क्योंकि विशाल साहब ये सरकारी कंपनी है, पीएसयू है, तो पीएसयू कभी भी ट्रिगर पे तेज़ी पकड़ेगा और उसके बाद ऊपर बिकवा लिया जाएगी, और साथ साथ क्रूड नीचे आया तो उसका भी एक इंपैक्ट देखने को मिला। तो ये दोनों ही वजह है इसकी वजह से ओएनजीसी में प्रेशर है। ऑलरेडी बहुत बड़ी तेज़ी दिखा चुका है, अपनी हिस्ट्री की बड़ी तेज़ी जो है ओएनजीसी ने हाल में दिखा भी दी है, तो कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है कि ओएनजीसी नीचे भी आ रहा है। सबसे बड़ा equity size, second third largest equity size, अब आईओसी इससे बड़ा हो चुका है, तो इतनी बड़ी इक्विटी साइज़ के साथ वैसे भी चलना मुश्किल होता है, तो उसको भी आप ध्यान रखिएगा। चलिए फिलहाल अब इतने ही सवालों को मैं शामिल करूंगा, माफ़ी बहुत सारे लोगों से जिनसे आज हम बातचीत नहीं कर पाए, और बहुत बहुत शुक्रिया उन सभी लोगों का जिन्होंने हमसे सवाल पूछे। आप हमें साथ जुड़ सकते हैं at the rate Sumit research मेरा ट्विटर हैंडल है। नमस्कार।